Hello and welcome, मैं हूं विवान और आप देख रहे हैं bollywood का hottest news show planet Bollywood news. हम एक बार फिर हाजिर हैं bollywood की latest news and hot gossips लेकर। So why wait, let's start with the headline. Salman ने कटरीना और करीना दोनों को खुश करने के लिए इजाद किया कौन सा नया फॉर्मूला? Kangna किसके खिलाफ लेने जा रही है लीगल एक्शन? क्या अजय देवगन और शाहरुख के बीच शुरू हो गई है वर्ल्ड वॉर? अक्षय के एब्सेंस में किसने उठा रखी है फिल्म joker के प्रमोशन की जिम्मेदारी? और दिखाएंगे mtiaz Ali का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। बुलेटिन की शुरुआत आज सबसे बड़ी खबर के साथ। bollywood दबंग Salman khan आजकल करीना और कटरीना के बीच में फंस गए हैं। सलमान की मुश्किल है आखिर किसे रखा जाए खुश, और अब zoom को पता चला है कि सलमान ने अपने इन दोनों फेवरेट एक्ट्रेसेस को खुश रखने के लिए इजाद किया है एक नया फॉर्मूला। क्या है वो? Let's find out.
Kareena कैसी हैं? जैसे आपने पूछा कि वो थ्री खान्स के बारे में, अब जब आप अपनी मम्मी के पास होते हैं और मम्मी ने पूछा कि who is better, mummy और डैडी, आप क्या बोलोगे? मम्मी बोलोगे ना? और जब डैडी के साथ होते हैं तो क्या बोले? डैडी ना?
सलमान ने कई बार खींची है करीना की टांग। करीना है सलमान की one of the favourite actresses, लेकिन आजकल सलमान के दिल पर कोई और ही कर रहा है राज।
ये बहुत हार्ड वर्किंग है। ये बहुत हर एक गाने के लिए कुछ 5-5, 6-6, 7-7 दिन रिहर्स करती हैं और सीन्स के ऊपर भी। तो ये जो आज इनका जो सक्सेस है, जो सक्सेस रेट है और जो अप्रिसिएशन है, वो सिर्फ जाता है इनके हार्ड वर्क को।
जी हाँ, माशाअल्लाह कटरीना आजकल सलमान की फेवरेट दोस्त हैं। और आपको तो पता ही है, जब सलमान किसी से दोस्ती निभाने पर उतर आते हैं तो वो किसी की नहीं सुनते। और recently कटरीना से अपनी दोस्ती निभाने के लिए सल्लू ने करीना को किया था डिच। कुछ दिनों पहले planet bollywood news पर ही हमने आपको खबर दी थी कि करीना को एक ब्रांड से बाहर का रास्ता दिखाकर सलमान ने कटरीना को दिलवा दिया वो ब्रांड। लेकिन लगता है करीना को ब्रांड से बाहर का रास्ता दिखाकर सल्लू खुश नहीं थे, तभी तो उन्होंने एक नई ब्रांड के लिए करीना का नाम रेफर किया है। सोर्सेस की माने तो एक फूड ब्रांड के ad में सलमान और करीना एक साथ नजर आ सकते हैं। दरअसल करीना सलमान से इस बात से नाराज थी कि उन्होंने कटरीना को उनका ब्रांड दिलवा दिया और इसी वजह से सलमान ने कटरीना की नाराजगी को कम करने के लिए ये एडवर्टीजमेंट उन्हें दिलवाया है। फिल्म बॉडीगार्ड के रिलीज के दौरान करीना ने सलमान के लिए अपनी लॉयल्टी पूरी तरह से साबित की थी। फिल्म रा.1 के काम में बिजी होने के बावजूद उन्होंने सलमान की फिल्म बॉडीगार्ड को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया था। अब करीना सलमान की इतनी मदद कर सकती हैं तो सल्लू तो खुद ही कहते हैं।
वेल, सल्लू किसी के एहसान को कभी नहीं भुलाते और करीना को इस ad में जगह दिलवाकर उन्होंने ये साबित भी कर दिया है। For Kunal Mandekar, Zoom, Mumbai.
अभी कुछ दिनों पहले एक मैगजीन में खबर आई थी कि कंगना एक मैरिड bollywood सेलिब्रिटी को डेट कर रही है और उस वक्त कंगना ने इस इशू पर कोई बात नहीं की थी, लेकिन अब लगभग 4 महीने बाद कंगना ने इस मैगजीन के खिलाफ लीगल एक्शन लेने का फैसला किया है। क्यों कंगना ने इस फैसले को लेने में इतनी देरी की? Find out in our next story.
Kangana Ranaut Bollywood के एक टॉप एक्टर को कर रही हैं डेट। कंगना की वजह से एक मैरिड bollywood एक्टर की लाइफ में आ सकती है प्रॉब्लम। ऐसी कई खबरें कुछ दिनों पहले एक मैगजीन में आई थीं और इस वक्त इसे लेकर काफी कंट्रोवर्सी भी हुई थी, लेकिन ना तो कंगना ना ही उस bollywood स्टार ने इस मामले में कोई बयान जारी किया था। इन दोनों स्टार्स ने इस इशू पर चुप्पी साध रखी थी और ऐसा कहा जा रहा था कि इस स्टोरी में कहीं ना कहीं थोड़ी सच्चाई तो जरूर है, इसीलिए media में इतना हो हल्ला होने के बावजूद कंगना और ये एक्टर चुप क्यों थे। लेकिन अब लगभग 4 महीनों बाद कंगना ने फैसला किया है कि वो इस मैगजीन के खिलाफ लीगल एक्शन लेंगी। इस news के बारे में खुद zoom के साथ एक्सक्लूसिवली बात करते हुए कंगना के वकील ने कबूल किया है। कंगना के वकील के मुताबिक जब से ये news आई है उनके क्लाइंट काफी परेशान हैं और इस news के पब्लिश होने के बाद ही वो लीगल एक्शन लेना चाहती थी, लेकिन उन्हें ये डर था कि ऐसा करने से media में इस news को और हाइप मिल सकती है और यही वजह है कि कंगना ने 4 महीनों बाद इस मैगजीन के खिलाफ लीगल एक्शन लेने का फैसला किया है। वैसे इस news के आने के बाद से कंगना ने media में ये प्रूव करने की कोशिश की कि इस news में कोई सच्चाई नहीं। यहाँ तक कि कंगना ने अपने फॉरेनर बॉयफ्रेंड निकोलस लफाटी को मुंबई बुलाकर खुद media में news प्लांट भी करवाई, लेकिन फिर भी ये कंट्रोवर्सी खत्म नहीं हुई और लगता है यही वजह है कि कंगना रनौत ने अब इस मैगजीन के खिलाफ आर पार की लड़ाई लड़ने का मन बना लिया है और हो सकता है कि आने वाले वीक में कंगना इस मैगजीन के खिलाफ कोई एक्शन लें। वैसे कंगना ने अपनी तरफ से इस news को दबाने की पूरी कोशिश की, लेकिन जिस स्टार के साथ उनका नाम जुड़ा है उन्होंने अभी तक ना तो इस मैगजीन के खिलाफ कोई स्टेप लिया है ना ही कोई बयान जारी किया है। वेल, अब देखने वाली बात तो ये होगी कि कंगना के इस लीगल स्टेप के बाद ये पॉपुलर मैगजीन खुद को किस तरह डिफेंड करती है। For Roshni Dubey, Zoom, Mumbai.
Ajay Devgn और shahrukh khan अच्छे दोस्त हैं, लेकिन इस दिवाली इन दोनों अच्छे दोस्तों के बीच खड़ी हो सकती है बड़ी प्रॉब्लम और इस की शुरुआत 4 महीने पहले ही हो चुकी है। क्या हो सकती है इन दोनों स्टार्स के बीच रिफ्ट की वजह? Find out in our next story.
इस दिवाली रिलीज हो रही है अजय देवगन की action comedy film son of Sardaar. इस फिल्म से अजय देवगन और sanjay dutt की जोड़ी फिर से बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने आ रही है और इस प्रोमो को देखकर साफ पता चल रहा है कि ये फिल्म होगी full ऑन entertainment. लेकिन इस सन ऑफ सरदार के लिए बॉक्स ऑफिस की डगर आसान नहीं होगी, क्योंकि इसी दिवाली यशराज फिल्म्स shahrukh khan के साथ लाने जा रही है अपनी much talked about romantic film. और इन दोनों फिल्मों के ग्रैंड रिलीज से 4 महीने पहले ही आने लगी है क्लैश की खबरें। जी हाँ, सोर्सेस की माने तो यशराज फिल्म्स और सन्स ऑफ सरदार के मेकर्स दिवाली के दौरान स्क्रीन बुकिंग से लेकर आ गए हैं आमने सामने। यशराज फिल्म्स ने सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स को साफ कर दिया है कि उनकी फिल्म को दिवाली के दौरान चाहिए मैक्सिमम स्क्रीन्स और इसीलिए अभी से उन्होंने स्क्रीन की बुकिंग कर दी है। खबरों की माने तो यशराज ने एक था टाइगर रिलीज कर रहे डिस्ट्रीब्यूटर से ही दिवाली के दौरान शाहरुख की फिल्म के लिए स्क्रीन्स बुक करने के लिए कह दिया है और अब ये साफ हो गया है कि शाहरुख स्टार ऑफ फिल्म को ज्यादा स्क्रीन्स मिलेंगे और सन ऑफ सरदार को कुछ स्क्रीन से ही काम चलाना पड़ेगा। अजय देवगन की फिल्म सन ऑफ सरदार भी एक बिग बजट फिल्म है और खुद अजय ने इस मूवी पर अच्छे खासे पैसे लगा रखे हैं और अगर इस फिल्म को प्रॉपर स्क्रीन स्पेस नहीं मिला तो उन्हें अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ेगा। वैसे शाहरुख और अजय को अच्छा दोस्त माना जाता है, लेकिन बॉक्स ऑफिस क्लैश के समय अच्छे अच्छे दोस्त दुश्मन बन जाते हैं। आपको संजय लीला भंसाली की सांवरिया और शाहरुख की ओम शांति ओम की रिलीज के वक्त हुई कंट्रोवर्सी तो याद ही होगी। अब देखने वाली बात होगी कि फिल्म सन ऑफ सरदार के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए अजय शाहरुख के अगेंस्ट जाकर कोई स्टेप लेंगे या नहीं। Bureau report, Zoom, Mumbai.
Shirish Kunder और फराह खान की फिल्म joker अगले महीने रिलीज होने जा रही है, लेकिन राजेश खन्ना के गुजर जाने की वजह से अक्षय इस फिल्म के प्रमोशंस में शामिल नहीं हो पा रहे। लेकिन कोई है जो इस फिल्म के प्रमोशंस के लिए कर रहा है दिन रात एक। कौन है वो? Let's find out.
Sonakshi Sinha बढ़ा चुकी हैं अपने कदम to promote her upcoming film Joker, पर इस बार अक्षय कुमार नहीं दे रहे हैं उनका साथ। As we all know the valid reason, क्योंकि उनके father in law superstar Rajesh Khanna का हो गया है निधन, इसीलिए सोना डार्लिंग को कंपनी देने पहुंच गए इस फिल्म के एलियंस। ये एलियंस के बारे में हमने सोनाक्षी से पूछा कि what's this new promotional funda to this, Sonakshi replied.
जी, हमारी फिल्म की यूनिकनेस ही एक उसकी यूएसपी है जो एलियंस लोगों ने देखे हैं प्रोमो में, उन्हें बहुत पसंद आए हैं एंड I think हम जहाँ भी प्रमोशंस के लिए जा रहे हैं ये एलियंस हमारे साथ आ रहे हैं।
ओ, तो ये एलियंस आपकी फिल्म की यूएसपी है। लगता है आपको आपकी परफॉर्मेंस पर इतना भरोसा नहीं है जो हर जगह इन एलियंस को साथ लेकर घूम रही हैं। हमने सोनाक्षी से ये भी पूछा कि आखिर उन्होंने ये फिल्म क्यों साइन की। इस क्वेश्चन पर सोनाक्षी ने जवाब दिया,
Why not Joker? I think मुझे साईफाई फिल्में बहुत पसंद है, मुझे साईफाई बुक्स पढ़ना बहुत पसंद है एंड जब ये फिल्म के साथ फराह शिरीष आए मेरे पास तो मुझे पढ़कर बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा एंड बहुत ही डिफरेंट स्क्रिप्ट था जो कि बहुत सालों से hindi एक्चुअली कभी नहीं अटेम्प्ट हुआ है hindi फिल्मों में, तो why not joker?
Well, इतना ही नहीं, सोनाक्षी ने इन एलियंस को bollywood नंबर पर डांस करना भी सिखाया। Take a look. चलिए सोनाक्षी को हम इन एलियंस के साथ ही छोड़ देते हैं एंड we just hope कि इन एलियंस के सहारे ही आपकी फिल्म joker हिट हो जाए। For Chetna Singh, Zoom, Mumbai.
Post pregnancy Ash ने अभी तक कोई भी फिल्म साइन नहीं की है, लेकिन चारों ओर ये rumors जरूर है कि ऐश को bollywood से ही नहीं हॉलीवुड से भी आ रही हैं ऑफर्स। पर क्या इन rumors में है कोई सच्चाई? इन्वेस्टिगेट करेगी हमारी अगली स्टोरी।
फिल्म हीरोइन से ऑप्ट आउट करने के बाद Aishwarya Rai bachchan पर लगा अनप्रोफेशनल होने का इल्जाम। फिल्म इंडस्ट्री में इस इशू को लेकर हुआ था खूब हंगामा और यही वजह है कि अब ऐश्वर्या की पीआर मशीनरी उनकी इमेज मेकओवर में लग गई है। दरअसल प्रेगनेंसी के बाद से ऐश ने अब तक कोई फिल्म साइन नहीं की है और ना ही कोई बड़े प्रोजेक्ट्स अभी तक ऐश को ऑफर किए गए हैं। लेकिन मार्केट में ये रूमर्ड news जरूर है कि ऐश को एक big budget Hollywood film offer मिला है और सोर्सेस की माने तो इस news को खुद ऐश के करीबियों ने media में लाया है। दरअसल ऐश और उनके करीबी इंडस्ट्री में ये प्रूव करना चाहते हैं कि भले ही ऐश अभी फिल्म साइन न कर रही हों, लेकिन उनके पास bollywood से क्या हॉलीवुड से कई ऑफर्स हैं। वैसे ऐश्वर्या के पीआर से जब हमने बात करने की कोशिश की तो उनका कहना था, Coincidentally, there are a few other projects Aishwarya Rai Bachchan has been approached for, but definitely not the one as reported in the media. Well, लगता है मिसेस बच्चन एक तीर से दो निशाने करने के मूड में हैं। पहले खुद news media में लाओ और बाद में खुद उसे क्लैरिफाई भी करो। We say good one Ash. For Ilika Srivastava, Zoom, Mumbai.
Planet Bollywood news में फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद हम आपको दिखाएंगे mtiaz Ali का exclusive interview. Film Cocktail box office पर एक बड़ी हिट साबित हुई है और इस फिल्म के राइटर mtiaz Ali इस बात से काफी खुश हैं और zoom के साथ बात करते हुए इम्तियाज ने रिवील किया आखिर ऑडियंसेस को उनकी रोमांटिक फिल्म्स क्यों आती हैं पसंद।
Cocktail is out, verdict is out. कुछ लोगों को पसंद आई, कुछ को नहीं आई, पर सबने जाके मूवी देखी और आज हम यही बात करेंगे mtiaz Ali के साथ। Imtiaz, welcome on Zoom.
Thank you so much, Kirti.
Imtiaz, बहुत कम लोगों को पता है कि आपका कॉकटेल से एक एसोसिएशन है, so please tell us how are you associated with Cocktail.
Cocktail मेरी कहानी है, मैंने लिखी है कॉकटेल, और स्क्रीन प्ले और स्टोरी मैंने लिखा है, डायलॉग किसी और ने लिखा है, साजिद अली ने।
अगर आपने मूवी लिखी then why didn't you direct it? Because you directed Love Aaj Kal for Saif Ali Khan. He is a producer of Cocktail also. He must have asked you कि you only come aboard.
जी, मगर कॉकटेल जब मैंने लिखी थी उस वक्त मेरा इरादा था कि ख़ुद डायरेक्ट करूँगा, बट बाद में मैंने फिर जब we met बनाए, लव आजकल बनाए और रॉकस्टार बनाए, फिर उसके बाद कुछ और बनाने की ख्वाहिश थी, तो मैंने सोचा कि ये कहानी अच्छी है, somebody should make it. And फिर सैफ से, दीनू से बात हुई, होमी से बात हुई, तो फिर I thought it's a good idea that Homi makes it.
So Cocktail was written before Jab We Met.
It was written before Jab We Met released.
Also, like, you started with Socha Na Tha, uske baad Love Aaj Kal and Jab We Met and Rockstar, now Cocktail. All of them are romantic movie. Now people are calling you contemporary Yash Raj. What do you have to say about it?
See, if people are making any parallel with Mr. Yash Chopra, then I don't think I deserve it, but I feel very happy and proud about that.
Speaking of doing your best, Deepika must have sent you a thank you message because she is the one who walked away with all the laurels for this movie. Everybody is loving Veronica.
I think she's done I think this would be Deepika's breakthrough performance. I think that there comes a movie where an actor stakes his claim and kind of explores himself more and moves on to the next level. I can see that this movie is going to be that for Deepika. And I'm very glad because I feel that she, in many roles that she's done, including Love Aaj Kal, has deserved more than she has got. So here I'm very, very pleased to see that she's got what she deserved. And it was, I think, a very bold move from her to do Veronica, because that wasn't her image. And I was very keen that she does Veronica and not Meera.
So you had your wish there. Also, in a recent interview with Zoom while promoting Cocktail, Deepika said that I would love to do an Imtiaz Ali movie opposite Ranbir Kapoor. What do you have to say about it?
I'd love it, but the only thing is that I feel that much as I love Deepika and Ranbir and so many actors and actresses, I feel that the decision to cast somebody in a movie is made by the movie, really, and the demands of it. So I hope that I, independently of whether it is with Ranbir or not, but I hope that I can work with Deepika again.
Okay, on that note, thank you, Imtiaz. Thank you so much for talking with us.
Thank you so much, Kirti.
That was Imtiaz Ali with cameraman Aditya Kirti Tarang, Zoom Mumbai.
Planet Bollywood news में फिलहाल वक्त है एक और छोटे से ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे sanjay dutt और raj kundra के जॉइंट वेंचर SFL की full डिटेल्स। sanjay dutt और raj kundra ने अपने joint venture SFL reality show को प्रमोट करने के लिए रखा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और यहां इन दोनों स्टार्स ने zoom के साथ बात करते हुए इस शो के डिटेल्स किए share. Have a look.
Sanjay Dutt और raj kundra आ गए हैं साथ to launch their new reality show, जो है India's first action reality show. और इसके फर्स्ट प्रोमो की शूटिंग के दौरान raj kundra और Sanjay held a press conference explaining what this India's first action reality show is all about. Let's hear from them about the show.
Feeder है जो it will help the Indian audience recognize new talent and new fighters, Indian fighters, 8 male 8 female, एक ही घर में रहेंगे सब।
सब
सब इंडियंस, सब इंडियंस। तो ये एक बेसिकली फीडर है, जो ये चैलेंजेस जीतेगा, ये एमेचर फाइटर है, उनको एक कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा हमारे सुपर फाइट लीग में।
और हम लोग यही कोशिश हम लोग की यही है कि हमारी जो इंडियन टैलेंट है वो एक इंटरनेशनल लेवल पे पहुँचे और हमारी कोशिश यही है कि we are recognized, I think, worldwide, and MMA is one of the most fastest growing sport.
इस मौके पर Sanjay shared a secret with us कि वो हैं india के first martial arts trained star. That's good to hear, Sanju.
I was one of the first guys to learn martial arts in the industry in 1979 when I learned the art of Kung Fu fighting, Shaolin Foot and Wing Chun Kung Fu, which I learned for 9.5 years of my life, and but unfortunately it was just used a little bit in a film called Rocky, but it never went along.
कोई बात नहीं संजय, आप एक्शन रियलिटी शो से तो एसोसिएट हो ही गए हैं। अब हम तो यही चाहेंगे कि आप एक मार्शल आर्ट्स बेस्ड मूवी भी कर लीजिए।
I think it's too early for me to think about that also.
I was trying to convince him. I said, do a movie. He said, it's a bit early, give me another year or so, but I'm sure I'll convince him to get into a cage and do a cage warrior movie.
Well, fans will definitely look forward to that. But Sanjay, now that you've said कि आप MMA trained हैं, तो रिंग के इतने करीब होने पर फाइट करने का मन नहीं करेगा?
My face is my fortune. Yeah.
My face is my fortune. Yeah.
Fair enough, Sanjay. We guess there is indeed a price to pay to be a superstar. पर संजय और राज की इस एक्शन रियलिटी शो का तड़का आपको zoom पर जरूर दिखेगा, क्योंकि ये मेगा एक्शन शो बहुत जल्द zoom पर शुरू होने जा रहा है। Do not forget to tune in to Zoom, India's #1 Bollywood channel, to catch the Super Fight League, India's first action reality show.
With this, it's a wrap. Planet Bollywood News में कल हम फिर लौटेंगे लेकर bollywood की और भी latest news and gossip. Till then, keep watching Zoom, India's #1 Bollywood channel.
Hi, this is Omar Qureshi. Add Zoom TV to your circle on Google Plus and get juicy bites of Bollywood entertainment round the clock.